जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि हम करते हैं हर उस मुद्दे पर विश्लेषण जो आपसे जुड़ा है। आज का मुद्दा फिर से ट्यूबवेल को लेकर के है, tubewellbill को लेकर के है। दुनिया में अगर कोई किसी को बेवकूफ़ बनाता है वो सबसे पहले kisan को बनाता है, और kisan को बेवकूफ़ बनाना बहुत आसान है, और सबसे ज़्यादा इस देश में kisan को ही बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। सबसे ज़्यादा मेहनत kisan करता है और सबसे ज़्यादा ठगी होती है तो सिर्फ और सिर्फ kisan की होती है, चाहे वो किसी भी क्षेत्र में क्यों ना हो, चाहे वो बीज में लेकर हो, खाद में लेकर को हो, ट्यूबवेल के बिल को लेकर के हो, या कोई भी चाहे वो पैदावार के रेट को लेकर। पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि इस ट्यूबवेल का कितना बिल आया था मीटर लगने के बाद, यूनिट के हिसाब से आया था या फिर मंथली चार्ज था उसी हिसाब से आया था। उससे पहले एक वीडियो और बना चुका था मैं इस पर, जब मीटर लग रहा था कि इसका कितना बिल आएगा। तो जो मैंने लास्ट वीडियो बनाया था उसमें मैंने क्लियर किया है कि जो यूनिट के हिसाब से आया था बिल, और वो यूनिट कोई रीडिंग यहाँ लेने नहीं आए थे, उनके हिसाब से ही उन्होंने 821 यूनिट मंथ के हिसाब से रख दी थी, ठीक है। और वो मंथ के हिसाब से चार्ज लगा था इस पर। मेन जो पॉइंट था वो ये था कि जो मंथली चार्ज लगता था उसमें बेनिफिट रहेगा kisan को, या फिर ये यूनिट आने के बाद बेनिफिट रहेगा। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि अब अच्छा हुआ, अब यूनिट के हिसाब से आएगा, जितना यूनिट चलाओगे उतना बिल आएगा, नहीं चलाओगे तो नहीं आएगा। आपको लाइव दिखाऊंगा, उसके अकाउंट को खोल करके आपको साफ साफ दिखाऊंगा कि मैं झूठ बोल रहा हूं या सही बोल रहा हूं। आपको कंफर्म हो जाएगा कि पहले यूनिट में फ़ायदा है या फिर मंथली में फ़ायदा था, और कितना बढ़ कर के आ रहा है पैसा, वो भी आपको सब। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ एक प्रिंट आउट निकलाया और मैंने आपके साथ शो ऑफ कर दिया। मैं ऑनलाइन आपके स्क्रीन पर लेके चलूँगा और उस पर दिखाऊँगा आपको कितने कितना कितना अंतर आया है पैसे में, बिल में कितना कितना अंतर आया मंथली बाई मंथली। लास्ट का एक मंथ का मैं आपको शो कराऊंगा, हर चीज़ आपके सामने होगी, आपको खुद पता चलेगा। और बहुत सारी वीडियो पे कमेंट भी आए हैं, बहुत सारे लोगों ने बताया कि भैया आप केवल 8 यूनिट और 9 यूनिट 10 यूनिट के बारे में बात कर रहे हो, हमारे यहाँ 25-25 यूनिट आ रही हैं। 10 HP पे, 10 HP की मोटर पे 25-25 30-30 यूनिट पर हावर के हिसाब से आ रही हैं, जबकि मैंने रेशियो जो बताया था बहुत कम के हिसाब से बताया था। आपको स्क्रीन पे लेके चल रहा हूँ मैं, बात बाद में करूँगा, पहले प्रैक्टिकल सब कुछ सामने होगा आपके स्क्रीन पे। सबसे पहले क्रोम खोलेंगे हम लिखेंगे UPPCL और ओके कर देंगे। उसके बाद सब में पहले हम जो आएगा इंटरफेस उस पर क्लिक करके कुछ इंटरफेस कुछ इस तरीके का आएगा। तो इस पर क्या है कि इसमें सबसे पहले लिखा है bill generate payment, bill payment R1 and bill payment rural, जैसा कि ये दिखा हुआ है ये। तो हम रूरल पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद इंटरफेस कुछ इस तरीके का होगा। अब इसमें दो ऑप्शन आएंगे, पहला होगा लॉगिन का, दूसरा होगा बिल भुगतान और बिल देखें। तो आप सब पहले बिल को देख सकते हैं यहाँ से, लेकिन बिल में पुराना हम कुछ नहीं देख सकते, मतलब केवल इसमें जो प्रेजेंट बिल होगा वो आपका शो होगा। बाकी का आप जैसे चाहोगे अपनी प्रोफाइल को खोलना चाहो तो आपको लॉगिन करना पड़ेगा। उसमें क्या होगा, हर चीज़ आप लास्ट से लास्ट कई एक मंथ का आप बिल देख सकते हैं, भुगतान किया था वो देख सकते हैं, अपना मोबाइल नंबर, आप अपना ईमेल वगैरह सब कुछ चेक कर सकते हैं। हम इस पर लॉगिन करेंगे। और कुछ लोग ये जानना चाहते हैं कि ये कैसे रजिस्टर्ड होगा, लॉगिन हम कैसे करेंगे, किस तरीके से, उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, तो जिससे कि वीडियो आए तो जिससे कि आपको मिल सके और आप उससे रजिस्टर करना सीख जाए। रजिस्टर करने के लिए मैं वीडियो बनाऊंगा। तो पहले अभी सबसे पहले मेरा रजिस्टर्ड है तो मैं सीधा अपना अकाउंट नंबर डालता हूँ इसमें, और अकाउंट नंबर डालने के बाद में पासवर्ड डालेंगे, पासवर्ड के बाद में ये इमेज कैप्चर है वो डालेंगे और उसके बाद हम लॉगिन करेंगे। अब लॉगिन पर क्लिक होने के बाद में पूरी प्रोफाइल खुल के आ जाएगी और ये है प्रोफाइल, ठीक है। अब हम क्या करेंगे इसमें, हम इसमें अकाउंट पर क्लिक करेंगे। अकाउंट पर क्लिक करने के बाद पेमेंट स्टोरी में जाएंगे हम। ये है पेमेंट स्टोरी, ठीक है। इसमें आपको 17 अगस्त, दिसंबर 2017, मई 18, मतलब आपका जो मतलब हमने पेमेंट किया है उसकी डिटेल्स है पूरी सामने, ठीक है। हमें इसके क्लिक करके इधर जैसा कि आपको दिख रहा है, इधर क्लिक करके हम क्या कर सकते हैं, इसे हम देख सकते हैं हमने कैसे कैसे इसकी रिसिप्ट पूरी खुल के आ जाएगी। ये जैसा देख रहे हैं आप, 16 अगस्त को हमने जमा किया, 15 दिसंबर 2017, मई 18 में किया, जुलाई 18 में, सितंबर 18 में, दिसंबर 18, जनवरी 19, ऐसे इस तरीके से हमने ये इतना बिल जमा कर चुके हैं अब तक, ठीक है। ये तो हो गया जमा करने वाला, ठीक है। बाई कैश यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है, पेमेंट मोड दिखाई है, या वॉलेट के माध्यम से किया, ये कैश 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 के माध्यम से ज़्यादातर किया है। और इसकी जो है जो अमाउंट था वो ये सारा अमाउंट है इसके अंदर, ये हमने जमा किया था। यहाँ क्लिक करके हम देख सकते हैं पूरा रिसिप्ट को। अब हम क्या करेंगे, हम ये तो हो गया हमारा पेमेंट स्टोरी। अब हम देखेंगे बिल स्टोरी, जो हमारा बिल जनरेट हुआ था उस तरीके कितना जनरेट हुआ, कब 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 जनरेट हुआ। तो अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये आपके ठीक सामने है, ठीक है। ये आपके ठीक सामने है, इसमें मैं कुछ तो नहीं कर रहा, सब ऑनलाइन चल रहा है। और अगर आप कुछ लोग ये देखना चाहते हैं कि ये रजिस्ट्रेशन कैसे होता है, वो उसके लिए मैं वीडियो बनाऊंगा ही बनाऊंगा। तो आप नेक्स्ट वीडियो में आप देख सकते हैं, रजिस्ट्रेशन होने के बाद आप खुद अपने घर बैठे सब कुछ देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ से खेल शुरू होता है अगस्त 2022 से। अगस्त 2022 से खेल शुरू होता है। यहाँ से खेल क्या शुरू होता है कि अब तक जो था यहाँ पे इतने, ये मंथली चार्ज था। मंथली चार्ज कितना था आपके सामने शो ऑफ हो जाएगा अभी आपके सामने।
ये देखिए, ये मंथली चार्ज था 1782 रुपये। फिर जनवरी 22 का है ये 1644, ये 1969, ये है 1739, 1800, ये 2000, फिर 1800, फिर 1400 रुपये। अब आप कहोगे कि ये ऊपर नीचे कैसे है, तो उसका भी एक कारण है। ये अगर आप लेट पेमेंट करते हैं, लेट जमा करते हैं, तो उसकी पेनल्टी वगैरह लगती रहती है, तो ऊपर नीचे चलता रहता है। अगर टाइम से अगर देखा जाए तो इसको लगभग 1500-1600 रुपये के आसपास मंथली चार्ज आता था। ठीक है, आप यहाँ से इसका पूरा रिसिप्ट देख सकते हैं, बाकायदा पूरा प्रिंट आउट देख सकते हैं, आप क्लिक करके देख सकते हैं। लेकिन अभी हम इस मेन मुद्दे पर बात करते हैं। तो आपको जैसा दिख रहा है ये देखिए, आप खुद देखिए, डेट वगैरह सब फिक्स है। और यहाँ पे जो आपको शो हो रहा है यूनिट बिल, तो वो जनरेट हुआ है 29 अगस्त से 2022 से, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, 3-4 महीने में यूनिट के हिसाब से आया है। और इसके लिए मैं वीडियो पहले बना चुका हूँ, जब मीटर लगा था तो मैं वीडियो इसके लिए बना चुका था। यहाँ पे यूनिट कुछ नहीं थी। अब खेल स्टार्ट होता है यहाँ से 821 यूनिट जो कि उनके हिसाब से रखी गई है, यहाँ कोई यूनिट लेने नहीं आता है। और यही नहीं, कहीं भी यूनिट लेने नहीं जाते हैं। फिर से दोबारा 821। और अगर आप, मैं झूठ बोल रहा हूँ कि ये लेने नहीं आते, आप झूठ बोल रहे हो, तो ऐसा ही है क्या चारों मंथ में 821 यूनिट ही बनेंगी, कम ज़्यादा नहीं होंगी क्या? आप थोड़ा सोचिए, क्या ये चारों महीने में यूनिट क्या बराबर बनेंगी? ऐसा तो नहीं है भाई, ऊपर नीचे भी होगी 2-4 यूनिट। तो इसका मतलब क्या है, वो अपनी मर्जी से रख रहे हैं। किसान बाढ़ में जाए, किसान बर्बाद हो जाए, कुछ भी हो जाए, फ़र्क नहीं पड़ता है। मैं ये कहता हूँ अगर ज़्यादा यूनिट आ रही है तो ज़्यादा डालिए आप, कम आ रही है तो कम डालिए। अब ये नुकसान उनके लिए ना, जैसे किसी ने चलाया 100 यूनिट या 200 यूनिट, उसे तो 821 का पेमेंट करना पड़ेगा। मैं बोलता हूँ मान लीजिए ये 821 की जगह 1000 चलाया है, तो मान लीजिए सरकार का लॉस है भाई, किसान से लो अगर आपको इतनी चिंता है, लेकिन आप सबको बराबर में किस तरीके से तोल रहे हैं। अब देखिए, मैं अब जो खेल स्टार्ट होता है वो ये होता है, लोग कह रहे थे मंथली चार्ज गलत था, यूनिट के हिसाब से सही रहेगा। तो आप खुद कंपेयर करिएगा, क्या 1400 रुपये ज़्यादा है? ये जो जुलाई में लगा हुआ है 1400 रुपये, ये ज़्यादा है या फिर ये 2687 रुपये ज़्यादा है? अगर ये ज़्यादा है 2687, तो इसका मतलब हमें पहले फ़ायदा था। तो खुद अपने दिमाग से सोचिए, अगर 1400 की जगह 2600 लगेंगे तो किसान मरेगा या ज़िंदा रहेगा? आप खुद देखिएगा। फिर दोबारा से फिर 2638 रुपये बने, और फिर से 2667 रुपये बने, फिर उसके बाद में 2711 रुपये बने। अब एक बात बताइए, ये मंथली ठीक था या? और उसके बाद भी मुझे अभी ये कंफर्म नहीं है कि ये 2700 2600 जो आ रहा है बिल, वो 50% कट के आ रहा है या टोटल लग के आ रहा है 100%, क्योंकि गवर्नमेंट ने कहा था ना कि यूनिट का हम 50% लेंगे, ठीक है, यूनिट का हम 50% लेंगे, बाकी का मतलब किसान को छूट दी जाएगी 50%। मुझे तो ये ऐसा लग रहा है 50% अगर छूट भी दे दी होगी तो किसान वैसे भी जल्दी मरने वाला है।
ये सब देखो आपके सामने है, आप सोच रहे होगे मैं कुछ झूठ बोल रहा था या कुछ, सब आपके सामने है। और ये देखिए खुला हुआ है, अकाउंट खुला हुआ है, यहाँ पे आप पूरा डिटेल्स देख सकते हैं। और आप यहाँ से ये बिल हिस्टोरी देख सकते हैं जो मैं पहले बता चुका हूँ। और यहाँ से आप बिल स्टोरी देख सकते हैं, ये जो पेमेंट स्टोरी ये वाली है, इसमें आपने जो पेमेंट किया होगा वो होगा। तो कुछ लोगों को जवाब मिल गया होगा जो मेरे वीडियो में कमेंट कर रहे थे कि अब सही हुआ, अब सही हुआ। आप खुद देखिए यार, आप ये मत देखिए सरकार सही कर रही है क्या सही कर रहा है, आप ये तो देखिएगा कम से कम कि इसमें बेनिफिट कितना हो रहा है किसान का। भाई जो ये कमेंट कर रहे हैं ना अब अच्छा हुआ, भाई आपकी जेब पे भी असर पड़ेगा। अगर आप मान लीजिए खेती नहीं करते हैं तो असर आप पे भी पड़ेगा। जब गल्ला महंगा मिलेगा, जब आटा महंगा मिलेगा तो उसकी जेब आप पे कोई ढीली करनी पड़ेगी। आप ये मत सोचिएगा कि आप पे कोई असर नहीं पड़ेगा, हर इंसान पे किसान पड़ेगा। जब जब किसान पे फ़र्क पड़ेगा, जब जब किसान पे एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा, जब किसान पे भार पड़ेगा, तब हर इंसान की जेब ढीली होगी, ये तय है। तो आपने देखा ये सब आपके सामने था। अब बताइए यूनिट से फ़ायदा है या फिर नॉर्मल मंथली चार्ज था उससे फ़ायदा? वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करिएगा और किसानों भाइयों को शेयर कीजिएगा जिससे कि उनका भी बेनिफिट हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद।